अगर आप 12वीं का एग्ज़ाम पास कर चुके हैं और आप सोच रहे हैं कि 12वीं के बाद मैं क्या करूं, मुझे गवर्नमेंट जॉब करनी है, तो मैं कौन सी पढ़ाई करूं, कौन सा कोर्स करूं, कहां पे एडमिशन करवाऊं और किस तरीके से मैं अपने आप का भविष्य निर्धारित करने के लिए तैयारी करूं, तो ये सारा सवाल उन छात्रों के मन में लगातार क्लिक हो रहा है जो छात्र इस साल 2022 में 12वीं का एग्जाम पास किए हैं। अगर आपके परिवार में, घर में या आपके जान पहचान में कोई स्टूडेंट ऐसा है जो सोचता है कि मैं अध्यापक बनना चाहता हूँ, तो वो समझ लीजिए कि सबसे बेस्ट सोचता है। अब मैं इसको बेस्ट क्यों कह रहा हूँ, देखिए जितनी भी गवर्नमेंट जॉब हैं, बैंक, रेलवे, एसएससी, इन तीनों का नाम तो बहुत जल्दी जुबान पे आता है। अगर bank, railway, SSC, IS, PCS, UPP, लेखपाल, कानूनगो, अमीन, तमाम तरह की भर्तियां आती जाती हैं, तो इन भर्तियों में सिलेक्ट होने के लिए आप इतना ज़्यादा तैयारी करोगे, इतना ज़्यादा मेहनत करोगे और इतना ज़्यादा आप खर्च भी करोगे। सब कुछ करने के बाद, सारा स्ट्रगल करने के बाद आपके सिलेक्ट होने का जो चांस है वो मात्र भाग्य भरोसे है, या ऐसे मैं कहूँ कि 10% है। 100% में से आपके सिलेक्ट होने का चांस केवल 10% है। तो मैं आज इस वीडियो में आपको एक ऐसे कोर्स के बारे में और ऐसे करियर के बारे में बताने वाला हूं जिसमें सेलेक्ट होने का चांस 90% है और रिजेक्ट होने का चांस केवल 10% है। तो शुरुआत करने से पहले आपसे निवेदन है, चैनल पर पहली बार आए हैं या ये वीडियो को फेसबुक पर पहली बार देख रहे हैं तो लाइक कर दीजिएगा, कमेंट करके अपनी राय मुझे ज़रूर लिखिएगा ताकि मुझे मोटिवेशन मिले तो मैं और ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंचाने की कोशिश करता रहूं। तो देखिए स्टूडेंट्स, सबसे बेस्ट नौकरी है प्राइमरी के टीचर्स की। प्राइमरी स्कूल जो सरकारी स्कूल गांव-गांव खुले हुए हैं, इसमें अध्यापक की नौकरी सबसे बेस्ट नौकरी है। अब ऐसा क्यों मैं कहता हूँ, देखो इसमें कभी आपकी नाइट ड्यूटी नहीं लगेगी, आपका ट्रांसफ़र आपके ज़िले से दूसरे ज़िले में भी होने का चांस न के बराबर है, और ड्यूटी आपको महीने में केवल 24 दिन करना है, 6 दिन आपकी छुट्टी है, और ड्यूटी का जो टाइम है मात्र 4 घंटे आपको ड्यूटी करना है। कहने के लिए स्कूल 10 से 6 है ना, 10 से 4 है ना, तो 10 से 4 के बीच में अध्यापक आपको कहाँ मिलेंगे? आप 10 बजे स्कूल पे जाएंगे तो पता चलेगा कि सर जी अभी रास्ते में हैं, तो वो आधा घंटा लेट करके आते हैं और आधा घंटा पहले ही चले जाते हैं, तो 1 घंटा ये बचा लिया उन्होंने अपना। और इंटरवल आधे घंटे का होता है तो इंटरवल में पूरा 1 घंटा खर्राटा मार दिए, तो 2 घंटा उन्होंने अपने निजी कार्य में बिता दिया। अब 6 घंटे में से 2 घंटा निकाल दीजिए तो 4 घंटा बचा ना। तो ड्यूटी केवल 4 घंटा और सैलरी 40,000 रुपये प्रति माह से शुरू है। 2-4 साल पुराने हो जाएंगे तो 50,000 हो जाएगा।
और थोड़ा सा बाल आपके सफ़ेद होने लगेंगे तो पता नहीं कितना हज़ार कितना लाख हो जाएगा। तो प्राइमरी के स्कूल के अध्यापक की जो नौकरी है सबसे ज़्यादा सुखदायक है, सबसे ज़्यादा आरामदायक है, अच्छी सैलरी है, काम कुछ भी नहीं करना है और ड्यूटी का टाइम भी 4 घंटे है, महीने में सबसे ज़्यादा छुट्टी है और ट्रांसफ़र समझिए 9 के बराबर है। अपने घर में अपनी खेती करो, अपने परिवार को संभालो और 10-15 किलोमीटर दूर या आपके गांव में ही आपकी नियुक्ति रहेगी, जा करके अपना ड्यूटी कर लो। तो ये प्राइमरी के अध्यापक के नौकरी का एक ओवरव्यू है। लेकिन इस नौकरी को पाने के लिए आपको क्या करना होगा, इस नौकरी को हासिल करने के लिए सबसे पहले मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। अगर आप सीरियस हैं तो एक कागज़ ले लीजिए, नोट कर लीजिए। मैंने पूरा पॉइंट नोट करके सामने रखा हुआ है, कुछ भी इधर उधर से नहीं बताऊंगा। जो भी पॉइंट हमने नोट किया, 10 पॉइंट नोट किया, 10 मैं बताऊंगा। क्लियर? चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला पॉइंट, अगर आपको प्राइमरी स्कूल का शिक्षक बनना है तो 10वीं 12वीं का जो मार्क है आपका वो परसेंटेज थोड़ा सा ज़्यादा होना चाहिए, एवरेज से कम नहीं, एवरेज से ज़्यादा। अब आज के टाइम में एवरेज परसेंटेज जो है वो 70 से ऊपर का है। अगर आप 70% से ऊपर 75, 80, 85, 82, 95 तक नंबर हासिल किए हैं 10वीं 12वीं में, तो आपके लिए प्राइमरी के स्कूल में टीचर बनने के लिए बेस्ट से बेस्ट मौका है। उसके बाद आपको BA, BSc कोई भी ग्रेजुएशन की डिग्री कर लेना है और उसमें भी कोशिश रहे कि 60% से ऊपर आ जाए आपका नंबर। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको करना है BTC। अब BEd मत कीजिएगा, BTC कीजिएगा, क्योंकि आपको मैंने बोला कि प्राइमरी में अगर शिक्षक बनना है तो BTC करना है। ध्यान दीजिएगा, मैंने 2 पॉइंट आपको बता दिया। पहला पॉइंट कि भैया 10वीं 12वीं में परसेंटेज आपका बेस्ट जितना रहेगा उतना ज़्यादा प्रोबेबिलिटी बनेगी कि आप जल्दी सेलेक्ट होंगे। दूसरी बात कि आपको BA या BSc या BTech जो भी आपकी इच्छा करने की कर लीजिए, जैसा आपका बजट हो, आप एक ग्रेजुएशन डिग्री कोई भी कर लीजिए। ध्यान रहे कि ग्रेजुएशन डिग्री में भी आपका परसेंटेज 60% से ऊपर ही हो तो ज़्यादा बेहतर होगा। अब तीसरी बात कि आपको BTC करना, BTC का एग्जाम भी अच्छे परसेंटेज के साथ पास करना है। तो अब देखिए, BA, BSc ये सब में परसेंटेज बनाना आपके मेहनत और प्रयास के ऊपर है, भाग भरोसे नहीं है। आप प्रयास करोगे तो हो जाएगा। बहुत सारे स्कूल ऐसे पड़े हुए हैं जो आपका साथ देने के लिए हमेशा तैयार हैं। और BTC college अगर आप प्राइवेट स्कूल से करते हैं तो भी समझ लीजिए कि आपका बहुत अच्छा परसेंटेज बनने वाला है। अब मैं आपको बताता हूं कि BTC के बाद आपको क्या करना है। टेट का परीक्षा पास करना है। टेट, सुपर टेट जो भी वैकेंसी आती है तो उसके पहले टेट सुपर टेट लोग पास कर लिए होते हैं। तो टेट सुपर टेट पास करने के लिए समझ लीजिए बहुत बड़ी तैयारी नहीं करनी पड़ती है। ऐसे ही घूमते टहलते आराम से खाते पीते टेट परीक्षा बड़े आराम से आप पास हो जाएंगे। जितना संघर्ष करेंगे आप 10वीं और 12वीं का एग्जाम पास करने के लिए, सिर्फ उसके आधे संघर्ष में ही आप TET exam, super TET exam pass कर लेंगे।
उसके बाद जब वैकेंसी आ गई अध्यापक बनने की, तो उस समय आवेदन सिर्फ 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 वही लोग करेंगे जो बीटीसी किए रहेंगे। अब अगर वैकेंसी आ गई 50,000 और बीटीसी करने वाले लोग 60,000 हैं, तो कितना परसेंट चांस है? लगभग सबका सिलेक्शन हो ही जाएगा, केवल 10,000 लोग बचेंगे। उसमें से भी 10,000 लोग अपनी निजी समस्याओं के नाते कोई एग्जाम नहीं देगा, तो कोई नौकरी छोड़ देगा, तो कोई किसी का डॉक्यूमेंट ख़राब रहेगा, तो किसी का परसेंटेज ही बेकार रहेगा, किसी की मार्कशीट में ही कोई स्पेलिंग एरर रहेगा, तो तमाम छटने के अपने आप छट जाने के रास्ते उनके लिए खुले हैं। तो ऐसे में आपका जो चांस है, टीचर बनने का जो चांस है, सेलेक्ट होने का जो चांस है, वो 90% बन जाता है। और इसके अलावा पूरे यूपी में और पूरे भारत में कोई भी सरकारी नौकरी नहीं है जिसमें आपके सेलेक्ट होने का चांस 90% हो और रिजेक्ट होने का चांस सिर्फ 10% हो। तो प्राइमरी के स्कूल के टीचर्स की नौकरी करना आपके लिए बहुत ज़्यादा आसान है। इस नौकरी की तैयारी करना, इसमें सिलेक्शन लेना भी बहुत ज़्यादा आसान है। ड्यूटी कितना आसान है, सैलरी कितनी शानदार है, ड्यूटी टाइम कितना शानदार है, काम कुछ भी नहीं है। आप प्राइमरी के बच्चों को एक बार क ख ग घ पढ़ाओगे तो एक महीना ठर्रा पकड़ लेगा। आप एक दिन पढ़ा दिए, अगले दिन मॉनिटर बना के किसी को खड़ा कर दिए, वो घसे कबूतर खसे खरगोश पूरा दिन चिल्लाएगा, पूरा दिन बच्चे उसी से पढ़ेंगे और पूरा दिन आप मोबाइल में उंगली ऊपर नीचे करेंगे ऐसे। मैं ये अपने पास से नहीं बोल रहा हूँ कि ये सरकारी नियम है मोबाइल में ही उंगली करना। आजकल जैसा लोग कर रहे हैं ठीक मैं वैसा ही आपको बता रहा हूँ। अब ये कर रहे हैं कि गलत कर रहे हैं, सही कर रहे हैं, इनके साथ कार्रवाई होगी कि इनके साथ कहा जाएगा कि तुम और चला लो, ये तो बात की बात है ना। ये तो शासन प्रशासन जब जगेगा तो जगेगा, अभी सोया है तो लोग चला रहे हैं, शासन प्रशासन इतना जल्दी जगेगा ही नहीं। तो कहने का मतलब ये है, मैंने और भी चीज़ें नोट किया हुआ है जो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ। आपके हिसाब से ये नौकरी कैसी है? आपके हिसाब से प्राइमरी के मास्टर की नौकरी कैसी लग रही है? कमेंट में ज़रूर लिख के बताइएगा। Thank you.